दोस्तों, क्या आप जानते हैं अमृतसर का Golden Temple दुनिया का एक लौता ऐसा धार्मिक स्थल है जहां एक दिन में एक लाख से ज़्यादा लोगों को फ्री में खाना खिलाया जाता है। और क्या आप जानते हैं Golden Temple एक ऐसी धार्मिक जगह है जहां सबसे ज़्यादा विदेशियों ने हमले किए? और क्या आपको पता है अमृतसर का मतलब क्या होता है? अगर नहीं तो आज इस वीडियो में मैं आपको अमृतसर के Golden Temple के बारे में कुछ ऐसे रोचक तथ्य बताऊंगा जो इससे पहले आपको नहीं पता होंगे। तो आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए बात करते हैं फैक्ट नंबर वन की। दोस्तों, Golden Temple का इतिहास लगभग 443 साल पुराना है। इस गुरुद्वारे की नींव सन 1577 में चौथे सिख गुरु रामदास जी ने 500 बीघा जमीन पर रखी थी। इसके बाद पांचवें सिख गुरु गुरु अर्जन जी ने इस पवित्र सरोवर और टैंक के बीच में स्वर्ण मंदिर का निर्माण किया और यहाँ सिख धर्म के पवित्र ग्रंथों की स्थापना की। इस मंदिर को पूरा बनने में 27 सालों का समय लगा और सन 1604 में यह पूरी तरह बनकर तैयार हो गया था। इस मंदिर को Golden Temple के अलावा हरमिंदर साहिब, स्वर्ण मंदिर और श्री दरबार साहिब आदि नामों से भी जाना जाता है। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर टू की। दोस्तों, है तो ये एक गुरुद्वारा, लेकिन इसे Golden Temple यानी कि स्वर्ण मंदिर का नाम भी दिया गया है, जिससे साफ होता है कि इस मंदिर में सिखों के अलावा हिंदू के साथ साथ सभी धर्मों के लोग आ सकते हैं और इसकी वजह से यहाँ एक दिन में एक लाख से ज्यादा लोग दर्शन करने के लिए आते हैं और ये पूरे वर्ल्ड का मोस्ट विजिटेड प्लेस है। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर थ्री की। दोस्तों, जैसा मैंने आपको फैक्ट नंबर टू में बताया कि यहाँ एक लाख से ज्यादा लोग एक दिन में दर्शन करने के लिए आते हैं और तकरीबन एक लाख लोग यहाँ एक दिन में मुफ्त लंगर खाते हैं। ये लंगर स्वर्ण मंदिर के मैनेजमेंट के द्वारा करवाया जाता है। इस लंगर के लिए यहाँ रोजाना सात हजार किलो गेहूं, तेरह सौ किलो दाल और पाँच सौ से ज्यादा किलो मक्खन का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा यहाँ एक दिन में खाना बनाने के लिए सौ से ज्यादा सिलेंडर और पाँच सौ किलो से ज्यादा लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, जो विश्वसनीय है। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर फोर की। स्वर्ण मंदिर को पहले ईंटों और पत्थरों से बनवाया गया था, लेकिन बाद में इस मंदिर पर सफेद मार्बल का प्रयोग किया गया और इसके बाद 19वीं शताब्दी में महाराजा रंजीत सिंह ने इस मंदिर के गुंबद पर सोने की परत चढ़वाई थी। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर फाइव की। दोस्तों, बीबीसी ने एक सर्वे करवाया था, जिस सर्वे में लोगों से पूछा गया कि वह मरने से पहले कौन-कौन से स्थान पर घूमना चाहते हैं। तो यहाँ Golden Temple को छठा स्थान मिला, जबकि ताजमहल को यहाँ दसवां स्थान मिला। और ये एक बड़ा कारण है जिसकी वजह से ताजमहल को एक वर्ष में सिर्फ तीस लाख लोग देखने आते हैं, जबकि इतने लोग स्वर्ण मंदिर को सिर्फ एक महीने में देख जाते हैं। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर सिक्स की। दोस्तों, जैसे भारत के और धार्मिक स्थलों पर कई विदेशियों ने हमला किया, वैसे ही अमृतसर के Golden Temple पर भी कई अफगानी और मुगलों ने हमला करके इसे ध्वस्त कर दिया। लेकिन ध्वस्त करके इस मंदिर को जितनी बार गिराया गया, उतनी बार ही इस मंदिर को किसी न किसी राजा ने अपने राज में फिर से खड़ा कर दिया और ऐसा होने से ये मंदिर और ज्यादा आकर्षित हो गया। और कहा जाता है राजा रंजीत सिंह की इस मंदिर पर काफी आस्था थी, जिस वजह से राजा रंजीत सिंह ने इस मंदिर के सुधार में काफी बढ़ चढ़ कर योगदान दिया। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर सेवन की।
दोस्तों, हर मंदिर के अंदर प्रवेश करने के कुछ नियम होते हैं, वैसे ही इस मंदिर के अंदर प्रवेश करने के भी कुछ नियम हैं। जैसे अगर आपको फोटोग्राफी का बहुत शौक है तो आप केवल परिक्रमा तक ही फोटोग्राफी कर सकते हैं, इसके बाद फोटोग्राफी निषेध है। और इस मंदिर के अंदर प्रवेश करने से पहले स्त्री हो या पुरुष, उन दोनों का सर ढका होना चाहिए, इसलिए यहाँ स्त्रियां अपने सर पर दुपट्टा रखती हैं और पुरुष रुमाल। तो अब बात करते हैं फैक्ट नंबर एट की। दोस्तों, अमृतसर को पंजाब का दिल कहा जाता है क्योंकि पंजाब की शान Golden Temple Amritsar में है, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो अमृतसर का मतलब जानते हैं। अमृतसर का मतलब होता है जहां अमृत इकट्ठा कर कर रखा गया हो। और अमृतसर का Golden Temple भारत का एक लौता ऐसा धार्मिक स्थल है जहां हर भारतवासी को एक बार जरूर जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये अमृतसर के बारे में आठ रोचक तथ्य थे। अगर आपको पसंद आए हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और इस तरह की और ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए हमारे youtube channel Factoid Facts को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर जरूर क्लिक करना, तभी आपको इस तरह के और ज़्यादा वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। और इस वीडियो को प्लीज़ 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 अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना। और अगर आपका चैनल को लेके कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे comment करके जरूर बताना। तो आते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।